हाँ जी, गुड इवनिंग। तो क्या चल रहा था, कहाँ गलतियों को ठीक किया है आईसी। क्वेश्चन नंबर 28 मैंने जब आपको करवाया था सर, ये एमटीपी इसके थ्रू सुधार हुआ है कि नहीं, कॉरिजेंडम इश्यू किया था आईसीएआई ने, तो वो जो कॉरिजेंडम इश्यू किया था उसको एक बार देख लेते हैं कि क्या किया था। उस, उस, उस समय बुक में हमारे अपडेट नहीं था। खैर ये वाला क्वेश्चन था, आ, रुपीस पर डॉलर दिया है और डॉ-, सिंगापुर डॉलर पर डॉलर दिया है, और ये इसमें मार्जिन अलग से दे रखा था 5 पैसा। सवाल ये था कि क्रॉस रेट के माध्यम से हमें निकालना था, इसमें क्रॉस रेट के माध्यम से, और सर क्या निकालना था हमें, हमें निकालना था रुपीस पर सिंगापुर डॉलर, बस इतना था क्वेश्चन। बाकी क्वेश्चन आपको पता है। इसमें यार हमारा ये मानना था कि जो मार्जिन है वो कब एडजस्ट होना चाहिए, एक बार क्रॉस रेट निकाल लीजिए उसके बाद एडजस्ट होना। लेकिन आईसीएआई ने पहले क्या किया था, पहले बस इसी कोर्ट में मार्जिन का एडजस्टमेंट किया था, इसमें नहीं किया था। जबकि लॉजिकली क्या होना चाहिए, एक बार क्रॉस रेट निकल जाए उसके बाद होना चाहिए। एक बार ये वीडियो सुनिए, आपको याद आ जाएगा, एटलीस्ट मेरी गलती मैंने क्या बोलकर करवाया था वो आपको याद आ जाएगा। यहाँ कैसे हो, यहाँ दो तरीके थे, या तो पहले क्रॉस रेट निकाल लूं और लास्ट में मार्जिन, या तो इसमें मार्जिन, इसमें भी मार्जिन, दोनों में मार्जिन और उसके बाद क्रॉस रेट निकाले। दो तरीके हैं यार, क्रॉस रेट पहले निकाले कि पहले मार्जिन का एडजस्टमेंट करें। इस क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूं, इस क्वेश्चन में कैसे किया जाए। इतनी बारीकियों से क्यों समझा रहे हो बेटे, यही तो गलती करवाएगा ना यार, यही गलती करवाएगा, इसलिए इतनी बारीकियों से समझा रहा हूं, क्योंकि बाद में डाउट्स आने ही आने। सिंगल बैंक है, 100% बिल्कुल दिल खुश कर दिया सर, लास्ट में होना चाहिए था, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यस, लास्ट में ही होना चाहिए था 100%, मैं एग्री हूं आपकी बात से बिल्कुल। आईसीएआई इस क्वेश्चन में ऐसा नहीं किया, मतलब, मतलब आईसीएआई ने इस क्वेश्चन में मार्जिन को, इस क्वेश्चन की बात है, ये याद करना पड़ेगा आपको, इस क्वेश्चन में मार्जिन उसने अलग लिया है, सेपरेट सेपरेट लिया, बस यही आपको बताना था, that's it. हाँ, ये आपको याद करना पड़ेगा।
ओके सर, ठीक है, बात समझ में आती है, बात समझ में आती है। क्वेश्चन क्या एग्जाम में आया हुआ है? यस, एग्जाम में आया हुआ है। ठीक है सर, हम लोगों को बात समझ में आ गई है कि ठीक है रट्टा मार लेंगे, बात समझ में आ गई, हम मार लेंगे रट्टा, इतना भी चलेगा कि चलो मार्जिन हम अलग-अलग एडजस्ट कर लेंगे। यस, लेकिन सर, लेकिन सर यहां मार्जिन किया, यहां क्यों नहीं किया? ये भी, ये क्या, ठीक है हम आपकी बात से सहमत है, चलो ठीक है, तो यहां मार्जिन का एडजस्टमेंट किया, यहां क्यों नहीं किया? मतलब आप ये बोल रहे हैं कि ये वाला जो रेट है ये इंटरबैंक रेट है और ये वाला जो रेट है ये इंटरबैंक रेट नहीं है, ऐसा क्यों? सर इसमें कुछ नहीं किया जा सकता, इंस्टीट्यूट ने ऐसा ही किया है। तो सर फिर आप बच्चों को कैसे रटवाते हो, रटवाने का अंदाज बताओ। मैं बच्चों को ऐसे रटवाता हूं कि देखो बच्चों, पैसा शब्द दिया है, पैसा पैसा पैसा, ओके, और पैसा शब्द दिया है इसका मतलब है कि क्वेश्चन कहना चाहता है कि भैया जहां रुपीस होगा ना, रुपया के साथ पैसा चलता है, बाकी डॉलर वगैरह के साथ सेंट्स चलता है, तो जहां रुपया है, रुपया है वहीं, क्योंकि पैसा शब्द दिया है मार्जिन में, तो जहां रुपीस का रेट निकालोगे, रुपया जहां भी आएगा वहां आप मार्जिन का एडजस्टमेंट कर लीजिए, ठीक है। और यहां तो रुपया वाली बात नहीं है, इसलिए यहां मार्जिन का हमने एडजस्टमेंट नहीं किया। वाह सर क्या रटवाया आपने, बेटे मजबूर हूं मैं। ठीक है, बात समझ में आ गई होगी बस। तो सर अब, अब आगे क्या अपडेट है? अपडेट ऐसा है कि जैसा हम बोल रहे थे कॉन्सेप्चुअल बिल्कुल सही है, it means ये सॉल्यूशन गलत है, पांच पैसे यहां नहीं होगा। पहले 49.5100 पहले क्रॉस रेट होगा, डिवाइडेड बाय कर देंगे 1.715, ठीक है, बस मैं यही कह रहा था और ये ठीक कर दिया इंस्टीट्यूट ने, आप भी ठीक कर लेना। 49.5100 डिवाइडेड बाय 1.7154, जो भी आया रेट 28.8621 और मार्जिन 0.05 पैसा लास्ट में क्रॉस रेट के बाद 0.05, तो सर आंसर आ जाएगा 28.9121।
तो सर ये आंसर गलत है। हाँ जी, आप पाँच पैसा ये जो मैंने रटवाया था भूल जाइए। अब ये रटने वाला क्वेश्चन है, लॉजिकली जैसे होना था वो ना, पहले क्रॉस रेट होगा और उसके बाद लास्ट में मार्जिन ऐड होगा। That's it. तो प्लीज अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो ध्यान रखना। Thank you.